सब्सक्राइब तो मन की साधना चैनल पर आपका स्वागत है मैं हो साधना, साधना का प्यार भरा राधे राधे आज मैं आपको फर्टिलाजर बनाना बताऊंगी वो भी किचिन वेस्ट से ये है किचिन वेस्ट प्याज के चीर के ये तीन-चार प्याज के चीर के है और इनका हमें करना क्या है वो मैं आज आपको बताऊंगी और फ्रेंट्स ये हर घर में आती है फ्री की चीज है और फ्री की चीज किसको पसंद नहीं आईगी तो चलिए अब हम इसका फर्टिलाजर बनाना फ्रेंट्स सबसे पहले हम एक ये डिपा लेंगे खाजी डिपा और इसमें हम ये सारे र्याज के चीर के डाल देंगे और इसमें एक लीटर पानी डाल देंगे अब फ्रेंट्स इसको हमें एक रात के लिए 24 गंदे के लिए इसको हमें रखना है अब हम इसको कल खोलेंगे और वो दखकल लगा के रखता है जिसके कि इसमें कोई किड़े मखोड़े लाज़ा फ्रैस देखिए ये मैंने 24 गंटे के लिए रख दिया था अब ये देखिए इसका तलब इतना अच्छा आया है अब इसको हम चान लेंगे इसमें अनेक पोशक तक तो पाइदाते हैं जैसे हमारी शरीर के लिए पोशक तक तो भी ज़रूरत होती है उसी तरीके से कौदों के लिए भी ज़रूरत होती है तो इसमें मेंगनेशियम, पोटेशियम, फार्स पूरस आधी पोशक तक तो पाए जाते हैं तो यह हमें पोदों के लेना बहुत ज़रूरी है प्रेंट्स हमको यह ऐसे पोदों में डाला है जो फूल वाले पोदी है वैसे तो आप किसी में भी डाल दीजिएगा तो प्यास से कोई नुक्सान नहीं होगा लेकिन हमें यह फूल वाले पोदों में 100% रिजल्ट देगा और इन प्योड़ों की पोदों की पतियां गिर र नहीं आ रहे हैं उनमें तो बहुत ही ज़रूरी है कि फर्टिलाइजर दाए और फ्रेंट्स एक और आपको मैं सला देना चाहूँगी कि आप 15-15 दिन के अंतर पर अलग-अलग तरीके के फर्टिलाइजर दीजिएगा जिससे की यह है कि हमारे पौदों को और भी पोशक्त मिल जाएंगे क्योंकि हम अलग-अलग तरके बड़ा मुश्किल से दे पाएंगे तो अलग-अलग फर्टिलाइजर देंगे तो उनको पोशक तक तो भरपूर मात्रा में मिलते रहेंगे प्रैंट्स यह देखिये ये मेरा गुड़हल का पोदा है और इसकी मिट्टी देखिये बिल्कुल सूख चुक ए हलकीसी नमी है बलकुल सूख चुक है इसी मिट्टी में हमें ये अपना फर्टिलाइजर देना है और हर पो़दे में कम से गम 100 गराम के करीव फर्टिलाजर को आप हर फूलो वाले पौदों में दे सकते हैं और अनगिनत फूल पा सकते हैं अगर फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए राते राते